इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। GTN Spray का इस्तेमाल दिल से संबंधित सीने में दर्द, एंजाइना के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। एंजाइना तब होती है जब हृदय की मांसपेशियों को पर्याप्त रक्त नहीं मिल रहा होता है। यह दवा रक्त वाहिकाओं को आराम और चौड़ा करके काम करती है ताकि रक्त हृदय में अधिक आसानी से प्रवाहित हो सके। इसका बहुत ही अल्पकालिक प्रभाव होता है। GTN Spray सीने में दर्द के पहले लक्षण पर लिया जाना चाहिए। इसका उपयोग आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार खुराक और अवधि में किया जाना चाहिए। यदि आपके सीने में दर्द 15 मिनट से अधिक समय तक बना रहे तो तुरंत चिकित्सा सहायता लें। कुछ लोगों को सलाह दी जा सकती है कि वे किसी भी व्यायाम या व्यायाम से पहले इस दवा का उपयोग करें जिससे एंजाइना हो सकती है। इस दवा का सबसे आम दुष्प्रभाव सिरदर्द है, जो गंभीर हो सकता है। यह कभी-कभी बहुत सारे तरल पदार्थ पीने और शराब से बचने से मदद की जा सकती है। आपको चक्कर भी आ सकते हैं, जिससे आपके गिरने का खतरा बढ़ सकता है। यदि आप अपने फेफड़ों में उच्च रक्तचाप, फुफ्फुसीय उच्च रक्तचाप या स्तंभन दोष के इलाज के लिए दवाएं ले रहे हैं तो इस दवा का उपयोग न करें। या यदि आपको अनीमिया या ग्लूकोमा है, आंख के अंदर दबाव बढ़ जाना। हमेशा अपने डॉक्टर को बताएं कि आपको कौन सी अन्य स्वास्थ्य स्थितियां हैं और आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं। इस दवा के साथ शराब नहीं पीना सबसे अच्छा है, क्योंकि इससे कुछ दुष्प्रभाव बढ़ जाते हैं। यदि आप चक्कर से प्रभावित हैं तो वाहन चलाने से बचें। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने के बारे में सोच रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।